नमस्कार दोस्तों, वर्ष 291 भारत पाक युद्ध का हीरो अवर्थ भारती नौसेना का जान और सान आईएनेस बिक्रांथ एक बार फिर से भारती नौसेना में सामिल हो चुका है जैसा कि 2 सितंबर को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने केरल के कोच्ची से आईएनेस बिक्रांथ को देश को समर्पित किया ऐसे में आईए आज के इस वीडियो में आईएनेस बिक्रांथ के बारे में जानते हैं कि आखिर इसकी खासियत क्या है जैसा कि पहले इसका नाम बिक्रांथ था लेकिन जब भारती नवसेना में इसे सामिल किया गया तब इसका नाम आईएनेस बिक्रांथ हो गया जैसा कि INS का फुलफार्म होता है इंडियन नेवी सिप यानि कि यह अब भारती नौसेना का जहाज हो चुका है जैसा कि 45,000 टन वजन वाले इस युद्धपोत को 20,000 करोन रुपए खर्च करके बनाया गया है जैसा कि इसका डेक यानि कि जहाज के उपर का अस्थाई आवरण जो कि दो फुटबाल मैदान के बराबर का है जैसा कि इस पर एक साथ 30 फाइटर प्लेन और हेलिकाप्टर तैनात किये जा सकते हैं जैसा कि इस नए आइनेस विक्रांद की सबसे खास बात यह है कि इसे आत्म निर्भर भारत के ताहत बनाया गया है जिसमें कुल 76 प्रतिसत सामान भारत का लगा हुआ है और इसमें कुल 500 भारती कमपनियों ने काम किया है जैसा कि आइनेस विक्रांद को बनाने को लेकर के सरकार कहती है कि इसे कुल 13 सालों में इसे बनाने में करीब कुल 15,000 नौकरियां आई कि आइनेस विक्रांद के अंदर कुल 2300 कमपार्टमेंट हैं जैसा कि आइनेस बिक्रांत की लंबाई कुल 262 मीटर है वही इसकी चवडाई भी 62 मीटर है और उचाई 60 मीटर है और यह करीब और इसमें एक साथ कुल 1709 सैनिकों के रुकने की बेवस्था है और साथ ही साथ इस यिद्धुपोत की यह भी खासियत है कि इसमें महिलाओं के लिए अलग केविन बनाया गया है और साथ ही साथ इसमें ICU से लेकर के सभी प्रकार की सुविधाये भी मौजूद हैं और INS बिक्रांत की सबसे बड़ी ताकत समुद्र में जाने के बाद दिखेगा जैसा कि बताया जा रहा है कि इसकी रफ्तार करीब 28 नाटिकल्स की है यानि कि करीब 51 किलोमेटर प्रति घंटे की है वही सामान निगत की बात की जाए तो इसकी सामान निगत 18 नाटिकल्स या यानि कि 33 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ्तार से है और साथ ही साथ एयर क्राफ्ट की रफ्तार पचाहत्तर सो नाटिकल्स मेल की है यानि कि 13,000 प्लस किलोमेटर दूरी एक साथ तैं कर सकता है जैसा कि INS बिक्रांत के आ जाने से हिंद महासागर में भारत की नवसेना और भी मजबूत हो चुकी है जैसा कि INS बिक्रांत आ जाने से भारत के पास कुल दो युद्धुपोत हो चुके हैं जैसा कि इसमें पहला नाम आता है INS बिक्रमा दित्त की और दूसरा INS बिक्रांत है जैसा कि INS बिक्रांत को कोच्ची सिप्याड लिमिटेड द्वारा बनाया गया है भारत के पहले एयरक्राफ्ट का नाम भी INS बिक्रांत ही था जिसे ब्रिटेन की रायल ने भी से लिया गया था लेकिन वर्स 1997 में आइनेस विक्रान्थ डिक मिसन कर दिया गया यानि कि इसको उसके पद से हटा दिया गया था अब जब नए आइनेस विक्रान्थ आ चुका है तो ऐसे में भारत पास दो केरियर हो चुके हैं जैसा कि आईनेस बिक्रांत को जब इसे 1997 में इसके पद से हटा दिया उसके बाद सरकार द्वारा इसे सबसे पहले जनवरी 2003 में मनजूरी मिली और साल 2007 में इसका कांटेक्ट साइन हुआ और तब जाकर कि 2009 में इसके बनने की प्रक्रिया प्रारंब हुई अब करीब 13 सालों ब प्रिक्षण इस साल के अंत में किया जाएगा ऐसे में अब भारत के पास जब दो केरियर आ चुके हैं तो ऐसे में हिंद महासागर में भारत की ताकत बढ़ चुकी है वहीं बात की जाए चीन की तो चीन भी भारत से पीछे नहीं है ऐसे में भारत के पास अब दो केरियर आ चुके हैं ऐसे में भारत का हिंद महासागर में नौसायनिक छमता बढ़ चुकी है ऐसे में भारती नौसेना के लिए यह एक नया अध्याय था जो कि अब जुड चुका है ऐसे में यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें अवस्य बताएं मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही बेहतरीन टॉपिकों के साथ तब तक के लिए धन्यवाद